How to fix OnePlus X Auto Rotate Not Working Problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने OnePlus के डिवाइस में auto rotate not working problem solve कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों ऑटो रोटेट आपके मोबाइल पे काम नहीं कर रहा है, आपके ऑटो रोटेट जो है दोस्तों यहाँ पर नहीं हो पा रहा है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको शो करके बताऊंगा दोस्तों कैसे आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर ऑटो रोटेट काम नहीं करते, सबसे पहले आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद रिसेंट बटन पे क्लिक करें और सारे जो यहाँ पे आपके ऐप्स है उनको क्लियर ऑल पे क्लिक करके क्लियर कर दीजिए। क्लियर करने के बाद सेटिंग पर जाइए। ठीक है, स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे में आपको आना है सिस्टम पर, एक्सेसिबिलिटी पर जाना है, तो आपको मिलेगा यहाँ पे ऑटो रोटेट सेटिंग। ठीक है, तो इसको एक बार ऑन कीजिए, बंद कीजिए, ऑन कीजिए, बंद कीजिए और ऑन कर दीजिए और उसके बाद यूज़ करके देखिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है। अगर दोस्तों आपके प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको जाना है सेटिंग पर। ठीक है, और यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस, और यहाँ पे दोस्तों आप क्या कीजिएगा, आप सर्च कीजिए अपने मोबाइल के सेटिंग को। ठीक है, तो मोबाइल सेटिंग को यहाँ पे ढूंढ के निकाल लीजिए और उसके बाद स्टोरेज पर जाइए, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक कीजिए, ओके कर दीजिए, डेटा क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद बैक करते हुए आप मोबाइल को रिस्टार्ट करें दोबारा से एंड then check करके देखें, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। बाय एनी चांस अगर सॉल्व ना हो प्रॉब्लम तो जाइए दोबारा से सेटिंग पर, सिस्टम को सेलेक्ट कीजिए, नीचे जाइए, सिस्टम अपडेट मिल जाएगा तो जाके सिस्टम को अपडेट कर लीजिए। जैसे ही आपका सिस्टम अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ऑटो रोटेट अगर काम नहीं कर रहे तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट दोस्तों सबसे मेन सॉल्यूशन है, तो उसको फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। ठीक है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सेटिंग भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सेटिंग को ऑन करके ही आप यूज़ कीजिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए आप जाते हैं सेटिंग पर, अगर आप अपने मोबाइल को ठीक है घुमा देते हैं तो आपको दोस्तों आ, मिल जाते हैं ऑटो रोटेट का ऑप्शन साइट में, लेकिन फ़िलहाल सेटिंग को आप रोटेट नहीं कर सकते, ठीक है। आप मान लीजिए मैसेज पे जाते, मैसेज पे चेक करके देखते तो मैसेज पे ऑप्शन है, नीचे में आप देख सकते हैं, ठीक है, बैक बटन के साइड में वहाँ पे रोटेट का ऑप्शन शो कर रहा है, तो उसमें आपको क्लिक करके इसको रोटेट करना होता है, ठीक है। मैं आपको दोबारा से करके बता देता हूँ, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया रोटेट। अभी आप दोस्तों अगर मोबाइल को दोबारा से सीधा कर दोगे तो आपको रोटेट का ऑप्शन मिलेगा, तो रोटेट कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों ऑटो रोटेट करने का तरीका, ठीक है। बस सेटिंग को अच्छे से कीजिए, अगर सेटिंग अच्छे से करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो सॉल्यूशन कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.